दोस्तों अगर आपका बजट दस से बारह हज़ार के बीच में है और अपने लिए एक बेस्ट स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं और आप कंफ्यूज हैं कि किस स्मार्टफोन के साथ जाएं जिसमें आपको टॉप नॉच के स्पेसिफिकेशन देखने को मिले, तो आप सही वीडियो पर आए हैं, क्योंकि इस वीडियो में आपको top five best smartphones के बारे में बताऊंगा जो कि आपको ट्वेल्व थाउजेंड के बजट में मिल जाएंगे। इन स्मार्टफोन में आपको five G powerful gaming processor देखने को मिलेगा, सिक्स थाउजेंड एम एच तक की बैटरी देखने को मिलेगी, फोटोग्राफी के लिए बेहतरीन कैमरा क्वालिटी देखने को मिलेगा और अच्छी खासी डिस्प्ले भी देखने को मिलेगी। मतलब कि आपको ऑलराउंडर पैकेज के साथ आने वाले स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे। सो बिना स्किप के इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बेस्ट स्मार्टफोन सेलेक्ट करने में काफी हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि काफी रिसर्च एनालाइज और काफी सारे एक्सपर्ट्स के रिव्यू देखने के बाद ही हम इस स्मार्टफोन को अपनी लिस्ट में ऐड करते हैं। सो अब बिना किसी देरी के वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट। दोस्तों वीडियो की शुरुआत हम एक इंडियन स्मार्टफोन से करेंगे। फिफ्थ नंबर पे नाम आता है Lava two blaze five G का। दोस्तों लो बजट में आने वाले ये काफी बेहतरीन इंडियन स्मार्टफोन है जिसमें आपको काफी बेहतरीन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं। क्या क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं, चलिए शुरुआत स्मार्टफोन के हम डिस्प्ले से करें तो इस स्मार्टफोन में आपको सिक्स पॉइंट फिफ्टी सिक्स इंच का full H D plus display देखने को मिलता है जो कि नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आएगा। गेमिंग और मल्टीटास्किंग के लिए स्मार्टफोन में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी सिक्सटी ट्वेंटी का बेहतरीन प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसमें सेवन नैनोमीटर की चिपसेट यूज की गई है जिसमें आप स्मूथली गेमिंग और मल्टीटास्किंग कर पाएंगे। और फोटोग्राफिंग और वीडियोग्राफिंग के लिए इसके रियर में आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा जो कि फिफ्टी एम पी का इसका primary camera, zero point eight M P का इसका डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है जिसमें आप फुल एच डी थर्टी तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड फ्रंट में आपको एट एम पी का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। बाकी आपको बैटरी कैपेसिटी के तौर पर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी जो कि एटीन वाट फास्ट चार्जर के साथ आएगा। और ये smartphone Android thirteen operating system पर काम करता है। इसी के साथ इस स्मार्टफोन में आपको फाइव जी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, three point five M M का audio jack and side mounted fingerprint sensor देखने को मिलेगा। और दोस्तों इस स्मार्टफोन के six G B RAM and one twenty eight G B internal storage variant की कीमत eleven thousand four hundred ninety nine rupees है। नेक्स्ट अब हम बात करें फोर्थ नंबर की, तो फोर्थ नंबर पे नाम आता है सैमसंग Galaxy m fourteen का। दोस्तों अगर आप दस से बारह हजार के बजट में एक सैमसंग का ही स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं, so I think this is the best option for you, because इस स्मार्टफोन में आपको काफी बेहतरीन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं। चलिए स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन की स्टार्टिंग हमेशा की तरह स्मार्टफोन के डिस्प्ले से करें तो इस स्मार्टफोन में आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का P L S L C D display देखने को मिलता है जो कि नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आएगा। गेमिंग और मल्टीटास्किंग के लिए स्मार्टफोन में आपको Samsung S Note thirteen thirty का प्रोसेसर देखने को मिलता है जिसमें फाइव नैनोमीटर की चिपसेट यूज की गई है जिसमें आप स्मूथली गेमिंग और मल्टीटास्किंग कर पाएंगे। बाकी आपको फोटोग्राफिंग और वीडियोग्राफिंग के लिए इसके रियर में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है जो कि फिफ्टी एम पी का इसका primary camera, two M P का मैक्रो कैमरा, टू एम पी का डेप्थ कैमरा देखने को मिलेगा जिससे आप फुल एच डी थर्टी तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड फ्रंट में आपको थर्टीन एम पी का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है।
और दोस्तों बैटरी लाइफ के तौर पर स्मार्टफोन में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की दमदार बैटरी देखने को मिलती है, जिसमें आपको पच्चीस वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा। एंड ये smartphone Android thirteen Samsung One U I operating system पर काम करता है। साथ ही में स्मार्टफोन में आपको फाइव जी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, three point five M M का audio jack and side mounted fingerprint sensor देखने को मिलेगा। और दोस्तों स्मार्टफोन के six G B RAM and one twenty eight G B internal storage variant कीमत eleven thousand nine hundred ninety nine rupees है। नेक्स्ट अब हम बात करें थर्ड नंबर की, तो थर्ड नंबर पे नाम आता है Redmi twelve five G का। दोस्तों Redmi smartphone company low budget में काफी तगड़े स्मार्टफोन लॉन्च करती रहती है। सो ये भी स्मार्टफोन लो बजट में आने वाला काफी बेहतरीन स्मार्टफोन है, जिसमें आपको काफी बेहतरीन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं। और दोस्तों करंटली स्मार्टफोन का यूज मैं भी कर रहा हूं और पर्सनली एक्सपीरियंस से बताऊं तो ये स्मार्टफोन हर मामले में काफी अच्छा है बजट के अकॉर्डिंग। सो स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन की शुरुआत हम स्मार्टफोन के डिस्प्ले से करें तो स्मार्टफोन में आपको सिक्स पॉइंट सेवन नाइन इंच का फुल एच डी प्लस display देखने को मिलता है, जो कि नाइनटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आएगा, जिसमें आपको Corning Gorilla Glass V three का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। बाकी गेमिंग और मल्टीटास्किंग के लिए स्मार्टफोन में आपको Qualcomm Snapdragon four Gen two का बेहतरीन चिपसेट देखने को मिलेगा, जिसमें फोर नैनोमीटर की चिपसेट यूज की गई है, जिसमें आप एच डी ग्राफिक में गेमिंग और मल्टीटास्किंग कर पाएंगे। और फोटोग्राफिंग और वीडियोग्राफिंग के लिए इसके रियर में आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि फिफ्टी एम पी का इसका primary camera, two M P का डेप्थ कैमरा दिया गया है, जिससे आप फुल एच डी थर्टी तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड फ्रंट में आपको एट एम पी का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। बाकी आपको बैटरी कैपेसिटी के तौर पर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जो जो कि एटीन वाट फास्ट चार्जर के साथ आता है। एंड ये स्मार्टफोन आपको Android thirteen hyper O S पर काम करता दिख जाएगा। साथ ही में स्मार्टफोन में आपको फाइव जी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, three point five M M का audio jack and side mounted fingerprint sensor देखने को मिलेगा। सो, ये थे स्मार्टफोन के मेन स्पेसिफिकेशन। अब हम बात कर लें स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में, तो स्मार्टफोन के four G B RAM and one twenty eight G B internal storage variant कीमत eleven thousand nine hundred ninety nine rupees है। और हाँ दोस्तों, अगर आप स्मार्टफोन का six G B RAM and one twenty eight G B internal storage variant वाला स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं, ये स्मार्टफोन आपको twelve thousand nine hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा। सो अब आपको अपने बजट के अकॉर्डिंग ही डिसाइड करना है आप किस वेरिएंट के साथ जाना चाहेंगे। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैंने जिन स्मार्टफोन्स के बारे में बताया उन सभी के बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाते हैं, वहां से जाकर इन सभी स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे अब हम बात करें नंबर टू की, तो नंबर टू पे नाम आता है Moto G thirty four five G का। दोस्तों इस समय मोटो के स्मार्टफोन्स ने हर कैटेगरी में तहलका मचाया हुआ है, चाहे हम प्रीमियम रेंज, मीडियम रेंज वाले स्मार्टफोन ले लें या फिर लो बजट वाले स्मार्टफोन ले लें, सभी कैटेगरी में आपको मोटो का नाम जरूर आएगा। सो स्मार्टफोन में भी आपको काफी बेहतरीन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं। चलिए स्मार्टफोन के मेन स्पेसिफिकेशन की शुरुआत अब की बार हम स्मार्टफोन के प्रोसेसर से करें तो स्मार्टफोन में आपको Qualcomm Snapdragon six ninety five का बेहतरीन प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिसमें सिक्स नैनोमीटर की चिपसेट यूज की गई है, जिसमें आप नॉर्मली गेमिंग और मल्टीटास्किंग कर पाएंगे। और दोस्तों डिस्प्ले के तौर पर स्मार्टफोन में आपको सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच का I P S L C D display देखने को मिलता है, जो कि one twenty hertz refresh rate के साथ आएगा। बाकी फोटोग्राफिंग और वीडियोग्राफिंग के लिए इसके रियर में आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि फिफ्टी एम पी का इसका primary camera, two M P का मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है, जिससे आप फुल एच डी थर्टी तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। और इस स्मार्टफोन के रियर कैमरे में आपको डुअल वीडियो रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। साथ ही में स्मार्टफोन के फ्रंट में आपको सिक्सटीन एम पी का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। ये थी स्मार्टफोन के कैमरे के बारे में बात। अब हम बैटरी कैपेसिटी के ऊपर नजर डालें तो स्मार्टफोन में आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जिसमें आपको ट्वेंटी वाट का टर्बो चार्जर देखने को मिलता है। और ये smartphone Android fourteen operating system पर काम करता है। इसी के साथ स्मार्टफोन में आपको फाइव जी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, three point five M M का audio jack and side mounted fingerprint sensor देखने को मिलेगा। और दोस्तों स्मार्टफोन के eight G B RAM and one twenty eight G B internal storage variant कीमत twelve thousand nine hundred ninety nine rupees है। I know smartphone का प्राइस हमारे बजट से थोड़ा ज्यादा है, पर इस स्मार्टफोन पर आपको वन थाउजेंड का बैंक डिस्काउंट देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से ये स्मार्टफोन आपको अंडर ट्वेल्व थाउजेंड के बजट में मिल जाएगा। सो finally हम बात करें फर्स्ट नंबर की, तो फर्स्ट नंबर पे नाम आता है Realme C sixty five five G का। दोस्तों ये Realme की तरफ से रिसेंटली स्मार्टफोन लॉन्च किया गया है। और दोस्तों अगर आप ट्वेल्व थाउजेंड के बजट में एक पावरफुल ट्रूली गेमिंग प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा, क्योंकि स्मार्टफोन में आपको काफी तगड़ा प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि अभी तक लो बजट वाले किसी भी स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलता। और वैसे भी Realme के स्मार्टफोन कम बजट में बेस्ट स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कराने की वजह से जाने जाते हैं। बात करें स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन की, तो स्मार्टफोन में आपको six point six seven inch का I P S L C D display देखने को मिलता है, जो कि one twenty hertz refresh rate के साथ आएगा। फोटोग्राफिंग और वीडियोग्राफिंग के लिए इसके रियर में आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि फिफ्टी एम पी का इसका प्राइमरी कैमरा होगा। एंड सेकेंडरी कैमरे में आपको S five K G N one का इमेज सेंसर देखने को मिलता है, जिसकी हेल्प से आप फुल एच डी थर्टी तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड फ्रंट में आपको एट एम पी का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। अब हम बात करें गेमिंग और मल्टीटास्किंग के लिए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में, तो इस स्मार्टफोन में आपको MediaTek Dimensity sixty three hundred का गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिसमें सिक्स नैनोमीटर की चिपसेट यूज की गई है, जिसमें आप एच डी ग्राफिक में गेमिंग और मल्टीटास्किंग कर पाएंगे। और बैटरी कैपेसिटी के तौर पर दोस्तों स्मार्टफोन में आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जिसमें आपको फिफ्टीन वाट का क्विक चार्जर देखने को मिलेगा। एंड ये स्मार्टफोन आपको Android fourteen Realme U I operating system पर काम करता दिख जाएगा। साथ ही में स्मार्टफोन में फाइव जी का सपोर्ट देखने को मिलता है, three point five M M का audio jack and side mounted fingerprint sensor देखने को मिलेगा। और दोस्तों स्मार्टफोन के six G B RAM and one twenty eight G B internal storage variant कीमत twelve thousand four hundred ninety nine rupees होने वाली है। सो, ये थे टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन जो कि ट्वेल्व थाउजेंड के बजट में आते हैं। आपको इनमें से कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा या किसी और कैटेगरी या किसी और बजट पर वीडियो चाहते हैं, मुझे कमेंट कर जरूर बताएं, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। और आपका कोई दोस्त बारह हजार के लो बजट में एक स्मार्टफोन परचेज करने की सोच रहा है, सो इस वीडियो को उसके साथ जरूर शेयर करना, क्योंकि ये वीडियो उसके लिए काफी हेल्पफुल होने वाली है। आपका ये वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।